आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि खंडन का विलोम शब्द क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले खंडन का अर्थ समझते हैं। खंडन का अर्थ होता है नकारना या खंडित करना, यानी कि खंडन का दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो किसी चीज़ को नकार देना, यानी कि जैसे मान लीजिए किसी पर कोई आरोप लगे और वो कहता है कि नहीं, ये आरोप सही नहीं है, तो इसका मतलब उन आरोपों को वो खंडित कर रहा है, उनका खंडन कर रहा है। इसके अलावा किसी चीज़ को तोड़ देना भी उसका खंडन करना कहलाता है। तो खंडन करने का मतलब तोड़ देना भी होता है या किसी बात से मना कर देना, नकारना भी होता है। तो खंडन का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है मंडन। और मंडन का अर्थ होता है किसी चीज़ की सजावट या अलंकरण करना या कोई युक्ति आदि देकर किसी सिद्धांत या कथन का पुष्टिकरण करना। यानी कि मान लीजिए किसी पर कोई आरोप आप लगाते हैं तो उसको आरोप का मंडन करना कह सकते हैं, या किसी को कोई चीज़ को आप सजाते हैं उसको भी उसका मंडन करना कहा जा सकता है। तो खंडन का ऑपोजिट यानी कि खंडन का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होता है मंडन। आइए अब हम खंडन और मंडन को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि उसके आरोपों का खंडन करते हुए उसने साक्ष्य प्रस्तुत किए। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं कि उसने आरोपों का मंडन करते हुए साक्ष्य प्रस्तुत किए। या फिर आप कह सकते हैं समाचार पत्र ने झूठी खबर का खंडन किया। या फिर आप कह सकते हैं मंदिर का मंडन बहुत सुंदर है। या फिर आप कह सकते हैं देवी की मूर्ति के मंडन के लिए सुंदर आभूषण और फूलों का उपयोग किया गया।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।